नमस्कार दोस्तों, दिसंबर का महीना आते ही नए साल उत्सुकता हर किसी में बढ़ जाती है। वहीं दिसंबर का महीना ज्योतिष की दृष्टि से भी बेहद खास है। ज्योतिष के नजरिए से देखा जाए तो इस महीने में कई ग्रह चाल बदल रहे हैं और साथ ही साल का आखिरी सूर्य ग्रहण भी लगेगा। इसके साथ और भी जानकारी लेते हैं हमारे एक्सपर्ट से।
kundli tv के सभी दर्शकों को मेरा यानी गुरमीत बेदी का नमस्कार। दिसंबर का महीना ज्योतिष की दृष्टि से बहुत ही खास रहने वाला है। इस महीने जहां साल का अंतिम सूर्य ग्रहण लगेगा, वहीं चार महत्वपूर्ण ग्रहों की चाल बदलेगी, जिससे सभी राशियां प्रभावित होंगी। छह राशियों के लिए ग्रहों का ये बदलाव जो है वो अच्छी खबरें लेकर के आएगा। मैं kundli tv के दर्शकों को बताना चाहूँगा कि दिसंबर महीने में ग्रहों के हलचल जो है वो महीने के पहले सप्ताह शुरू हो जाएगी। चार दिसंबर को इस साल का दूसरा व आखिरी सूर्य ग्रहण लगेगा। ये ग्रहण चार दिसंबर की सुबह दस बजकर उनसठ मिनट पर शुरू होगा और दोपहर तीन बजकर सात मिनट तक रहेगा। सूर्य ग्रहण के दिन वृश्चिक राशि में चार ग्रह एक साथ गोचर करेंगे। वृश्चिक राशि में इस दिन पाप ग्रह केतु, चंद्रमा, सूर्य और बुध का कॉम्बिनेशन बनेगा। इस दौरान दो ग्रह अस्त रहेंगे, दो ग्रह उल्टी चाल चलते नजर आएंगे। इस दिन बुध और सूर्य से बुधादित्य योग भी बनेगा, लेकिन केतु और चंद्रमा से ग्रहण योग भी बनने जा रहा है। सूर्य ग्रहण के समय वृश्चिक राशि वालों को खास तौर पर सावधान रहना होगा, क्योंकि इसी राशि पर ग्रहण लगने जा रहा है। जो वृश्चिक राशि है ये चंद्रमा की नीच राशि भी है। मैं kundli tv के दर्शकों को बताना चाहूंगा कि पाँच दिसंबर को मंगल ग्रह जब राशि परिवर्तन करके अपनी वृश्चिक राशि में आएंगे तो भी सभी राशियों पर प्रभाव डालेंगे। मंगल ग्रह चार जनवरी तक अपनी इसी वृश्चिक राशि में रहेंगे। पाँच दिसंबर को मंगल के राशि परिवर्तन के बाद आठ दिसंबर को ज्योतिष में प्रेम व विलासता का प्रतीक माने जाने वाले शुक्र ग्रह मकर राशि में प्रवेश करेंगे, जो शनि की राशि है। इसके दो दिन बाद दस दिसंबर को धनु राशि में बुध का गोचर होगा। इसके छह दिन बाद सोलह दिसंबर को सूर्य भी अपनी राशि बदलेंगे और बुध की युति से धनु राशि में बुधादित्य योग बनाएंगे, जिसे ज्योतिष में बहुत शुभ माना जाता है। उन्नीस दिसंबर को शुक्र ग्रह मकर राशि में वक्री अवस्था में आ जाएंगे, यानी उल्टी चाल चलने लगेंगे। अगला राशि परिवर्तन उनतीस दिसंबर को होगा, जब ग्रहों में राजकुमार का दर्जा प्राप्त बुध ग्रह धनु राशि से निकल करके शनिदेव की मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे और उसके बाद तीस दिसंबर को शुक्र ग्रह वक्र गति से चलते हुए फिर से धनु राशि में गोचर करने लगेंगे। मैं kundli tv के दर्शकों को बताना चाहूँगा कि इस तरह दिसंबर मास में ग्रहों का ये जो खेल है ये छह राशियों के लिए काफ़ी अच्छा साबित होगा। ये भाग्यशाली राशियां हैं मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, धनु राशि व कुंभ राशि। मेष राशि वालों के लिए देवगुरु बृहस्पति, कुंडली के लाभ भाव में विराजमान करें, विराजमान रहेंगे, जिससे नौकरी में प्रमोशन और कारोबार में तरक्की के योग हैं। कई मनोकामनाएं भी पूरी होंगी, परिवार का पूरा सहयोग व साथ मिलेगा, इनकम में भी बढ़ोतरी होगी। मिथुन राशि वालों के लिए वह महीना काफ़ी शानदार साबित होने वाला है। आय में वृद्धि के प्रबल आसार बनेंगे, इनकम का कोई नया सोर्स भी डेवलप हो सकता है, नौकरी में तरक्की मिलेगी, खर्चे बढ़ेंगे लेकिन आमदनी भी बढ़ेगी। जो लोग शादी करने के इच्छुक हैं उनके लिए विवाह के अच्छे प्रस्ताव आएंगे। बिजनेस वाले लोगों को भाग्य का साथ मिलेगा, नौकरी में सफलता के योग भी बनेंगे। कर्क राशि वालों को कैरियर में सफलता मिलने के प्रबल आसार रहेंगे। कार्यक्षेत्र में आपका प्रदर्शन जो है वो पहले से बेटर होगा। बॉस आपसे प्रसन्न रहेंगे, प्रमोशन मिल सकता है। नौकरी में परिवर्तन के योग भी हैं, अच्छी नौकरी के ऑफर आ सकते हैं। बिजनेस करने वाले लोगों के लिए समय सुखद है। दोस्तों से भी लाभ प्राप्त होने के आसार बनेंगे। लव पार्टनर के साथ आपके संबंध और बेहतर होंगे। सिंह राशि वालों के लिए दिसंबर का जो महीना है काफ़ी बेहतरीन नतीजे देगा। भाग्य का साथ मिलेगा, रुका हुआ धन वापस पाने की आप उम्मीद कर सकते हैं। वैवाहिक जीवन में सुखद बदलाव देखने को मिलेंगे। पार्टनरशिप में, कारोबार में लाभ के योग बनेंगे। इनकम का कोई नया सोर्स भी विकसित हो सकता है। धनु राशि वालों को समाज में यश और मान की प्राप्ति होगी। ऐसा कोई कार्य भी बनेगा जिसके प्रति आप पहले थोड़ा निराश हो गए थे। आपके प्रभाव क्षेत्र में वृद्धि होगी, प्रमोशन का योग बनेगा। कोर्ट कचहरी में अगर कोई मामला चल रहा है तो निर्णय आपके पक्ष में आने की पूरी संभावना है। मेहनत का पूरा फल मिलेगा। आपके कॉन्फिडेंस में, आपके पराक्रम में वृद्धि होगी। कुंभ राशि वालों के लिए भी यह महीना लकी रहेगा। धन लाभ के योग हैं, भूमि और वाहन खरीद सकते हैं। पारिवारिक जीवन खुशहाल रहेगा, इनकम बढ़ सकती है। बिजनेस वाले लोगों को बड़ी सफलता मिल सकती है। बेरोजगार लोगों को नौकरी मिलने के आसार बनेंगे। लव लाइफ के लिए भी समय शानदार है। दाम्पत्य जीवन सुखद रहेगा। प्रॉपर्टी से संबंधित लाभ भी आपको हो सकता है। अब मैं kundli tv के दर्शकों को बताना चाहूँगा कि कन्या राशि, वृश्चिक राशि और मकर राशि वालों को थोड़ा वाद विवाद से दूर रहना होगा, कन्फ्रंटेशन से बचना होगा, अभी इन्वेस्टमेंट से भी बचना होगा, अभी निवेश नहीं करना होगा। जबकि वृषभ राशि, तुला राशि और मीन राशि वालों के लिए दिसंबर महीने में ग्रहों का जो गोचर है वो सामान्य रहने वाला है। आज की पोस्ट में बस इतना ही। मैं गुरमीत बेदी।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।